चलो। भाई स्टार्ट कर रहे हैं अपना यूनिट हीट एंड थर्मोडायनामिक्स। तो सबसे पहले बिल्कुल बेसिक बेसिक बात, यार मेरे को आप डिफरेंस बताओ, what is the difference between heat, internal energy और वर्क। इन तीनों के बीच में डिफरेंस चेक करो क्या क्या है। सबसे पहला हीट, सेकंड इंटरनल एनर्जी और थर्ड कि भैया वर्क डन। बताओ जिसको भी पता है भैया इन तीनों में डिफरेंस, क्योंकि हमारा यार ये जो पूरा चैप्टर है हीट एंड थर्मोडायनामिक्स पूरे इन तीन टर्म से ही रिलेटेड है, heat, internal energy and work done. तो जल्दी बताते जाओ यार, what is heat?
Sir, form of energy.
बिल्कुल यार, हीट क्या है? हीट फॉर्म ऑफ एनर्जी है, लेकिन इसको हम ट्रांजिट एनर्जी भी कहते हैं। ट्रांजिट एनर्जी क्यों कहते हैं? क्योंकि हीट कभी भी आप किसी भी ऑब्जेक्ट में स्टोर नहीं कर सकते। हीट सिर्फ तभी एग्जिस्ट करेगी जब ये फ्लो करेगी, इसलिए इसका नाम ट्रांजिट एनर्जी है। मैं रिपीट कर रहा हूं, मैंने कहा हीट एक ऐसी एनर्जी है जो हमेशा सिर्फ फ्लो करती है, आप इसको स्टोर नहीं करा सकते। और ये फ्लो कब करेगी, ये किसकी वजह से फ्लो करती है? ये फ्लो करती है ड्यू टू टेम्परेचर डिफरेंस। जब भी किसी दो ऑब्जेक्ट्स का टेम्परेचर डिफरेंस होगा, जैसे फॉर एग्जांपल मैं कह रहा हूं ये मैंने कोई एक ऑब्जेक्ट ले लिया जिसका टेम्परेचर टी है और मैंने सराउंडिंग का टेम्परेचर ले लिया टी नॉट, और यहाँ पे मैं अज्यूम कर रहा हूं कि टी टी नॉट से बड़ा है, तो यार डेफिनेटली टेम्परेचर डिफरेंस आ गया, हमारे ऑब्जेक्ट का टेम्परेचर ज्यादा है, सराउंडिंग का टेम्परेचर कम है, तो इस केस में टेम्परेचर डिफरेंस की वजह से एक एनर्जी फ्लो करेगी हीट। कौन सी डायरेक्शन में फ्लो करेगी?
Sir, T to T naught.
वही वेरी गुड। हीट हमेशा फ्लो करती है, जैसे प्रेशर हमेशा फ्लो करता है, पोटेंशियल बिल्कुल उसी तरीके से रिलेट करना है कि हीट हमेशा फ्लो करती है from high temperature to the low temperature. तो इस केस में ये बॉडी क्या करेगी? ये बॉडी हीट लूज करेगी, इस बॉडी से हीट एक्सट्रैक्ट होगी। सिमिलरली अगर मैं अज्यूम कर लेता कि टी छोटा है टी नॉट से, सराउंडिंग का टेम्परेचर ज्यादा है, तो उस केस में हमारी हीट एक्सचेंज अब अपोजिट डायरेक्शन में होती, फ्रॉम सराउंडिंग टू ऑब्जेक्ट, और इस केस में हम कहते हैं कि ऑब्जेक्ट ने हीट गेन करी है। चेक करके बताओ इसमें कोई दिक्कत? बहुत बेसिक चीज थी।
No, sir.
डन। अब यार हमारे पास बहुत टाइप की एनर्जीज है। एनर्जी का जो एसआई यूनिट है ये तो आपको पता ही है कि एनर्जी या वर्क डन का एसआई यूनिट जूल्स होता है, लेकिन हमारे पास इतने टाइप की एनर्जीज है तो हमें एक थोड़ा सा डिफरेंशिएट करना था कि हम हीट की बात कर रहे हैं, तो इसलिए हीट की जो हम यूनिट लेके चलेंगे वो क्या यूनिट होगा हीट का? कैलोरीज। सीजीएस यूनिट में बात करेंगे। हीट का सीजीएस यूनिट भाई कैलोरीज, और वन कैलोरीज कितने किलो, कितना जूल्स होता है भाई? नहीं पता।
रिपीट कर रहा हूं, समझो। मैंने कहा चाहे किसी भी टाइप की एनर्जी क्यों ना हो, सबके लिए एसआई यूनिट जूल्स ही है। लेकिन हमारे पास mechanical energy, electric energy, heat energy, बहुत टाइप की एनर्जी है। तो हमें एक पता चल जाना चाहिए कि भाई हम कौन सी एनर्जी की बात कर रहे हैं, तो इसके लिए हम अलग से यूनिट दे रहे हैं हीट को। हीट को हमने क्या यूनिट दिया? कैलोरीज। एक कैलोरीज कितना जूल्स होता है? तो भैया याद रखना एक कैलोरीज 4.18 जूल्स होता है, लेकिन जिसको अप्रोक्सीमेटली हम कितना लेके चल लेंगे? 4.2 जूल्स। इसमें भी चेक करके बता दो, कोई डाउट हो तो पूछ लो।
Done sir.
Done. Heat को आपको पता ही है किससे इंडिकेट करते हैं, हीट को हम इंडिकेट करते हैं क्यू से। अभी तो बहुत सारी चीजें हैं, लेकिन बस मैं अभी सिर्फ उतनी चीजें बता रहा हूं जितना भी हमारे काम का आएगा, जैसे जैसे और चीजें आएंगी बताता जाऊंगा।
Yes sir.
अब बात आ गई इंटरनल एनर्जी पे। यार मुझे बताओ, ये तुमने पढ़ रखा होगा कि अगर मैं सपोज कंटेनर में कोई गैस ले रहा हूं, तो इस गैस के पास अभी कौन कौन सी एनर्जी होगी। सपोज आइडियल गैस नहीं ले रहा, रियल गैस की बात कर रहा हूं। ये मैंने कंटेनर लिया और इसके अंदर एक रियल गैस डाल दी है, तो मेरे को बताओ इस गैस के पास अभी कौन कौन सी एनर्जी होगी।
Sir kinetic energy.
Sir kinetic energy.
भाई देखो, सबसे पहली चीज, गैस के मॉलिक्यूल्स कंटिन्यूअसली मूव कर रहे होंगे, रैंडम मोशन में होंगे। सिंस गैस के मॉलिक्यूल्स कंटिन्यूअसली मूव कर रहे होंगे तो ये एग्जैक्टली बात बिल्कुल सही है कि इसके पास एक काइनेटिक एनर्जी होगी। और ये काइनेटिक एनर्जी सिर्फ और सिर्फ किस पे डिपेंड कर रही होगी? ये काइनेटिक एनर्जी सिर्फ और सिर्फ टेम्परेचर पे डिपेंड कर रही होगी, क्योंकि आपको पता है जैसे जैसे टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे तो गैस के मॉलिक्यूल्स पे क्या फर्क पड़ेगा, उनका motion और Random हो जाएगा और विगरसली हो जाएगा, तो उस केस में काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज कर जाएगी।
Sir rapidly move.
वेयरएज एक दूसरी एनर्जी और होगी, कौन सी एनर्जी होगी? दूसरी एनर्जी होगी पोटेंशियल एनर्जी। और ये पोटेंशियल एनर्जी किसकी वजह से होती है? ये पोटेंशियल एनर्जी इसके वॉल्यूम की वजह से होती है। क्यों? क्योंकि यार ये चीज पढ़ रखी होगी, चाहे सॉलिड हो चाहे लिक्विड हो चाहे गैस हो, हमारे हर एक मॉलिक्यूल दूसरे मॉलिक्यूल से कनेक्टेड है मॉलिक्यूलर फोर्स से, और इस मॉलिक्यूलर फोर्स को हम फिलहाल के लिए अज्यूम कर सकते हैं स्प्रिंग फोर्स की तरह। जैसे इसको कहते हैं स्प्रिंग बॉल मॉडल सॉलिड्स के लिए। एक बार पूरा बस बेसिक बता रहा हूं, चेक कर लो कि यार जनरली सॉलिड्स के लिए हम ये क्या कहते हैं कि सॉलिड के हर एक मॉलिक्यूल दूसरे मॉलिक्यूल से कनेक्टेड है with the help of a spring, intermolecular forces. तो यार अगर ये स्प्रिंग से कनेक्टेड है तो मतलब ये सारे के सारे मॉलिक्यूल एक दूसरे से बाउंडेड है, ये फ्री नहीं है। अगर अब मैं इस मॉलिक्यूल को कहीं ना कहीं पुल कर दूं तो इस केस में इसके ऊपर स्प्रिंग फोर्स एक्ट होना शुरू हो जाएगा। और स्प्रिंग फोर्स कंजर्वेटिव फोर्स है या नॉन कंजर्वेटिव फोर्स है? हम्म, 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 भाई सारा बेसिक उड़ चुका है। स्प्रिंग फोर्स कैसा फोर्स है, कंजर्वेटिव या नॉन कंजर्वेटिव?
Conservative.
Sir conservative.
Confidence से नहीं आया है, बाकी ठीक है। यार याद रखो कंजर्वेटिव फोर्स एक ऐसे फोर्स होते हैं जो हमारा सिर्फ़ इनिशियल पोजीशन और फाइनल पोजीशन पे डिपेंड करता है इनका work. I repeat, conservative force एक ऐसे फोर्स है जिनका वर्क डन सिर्फ़ इनिशियल पोजीशन और फाइनल पोजीशन पे डिपेंड करता है। आपके सिलेबस में कौन कौन से कंजर्वेटिव फोर्स हैं? याद रखो इलास्टिक फोर्स, इलास्टिक फोर्स में कुछ भी हो सकता है, स्प्रिंग फोर्स, मॉलिक्यूलर फोर्स, ये सारे के सारे फोर्स इलास्टिक फोर्स हैं, तो ये कंजर्वेटिव फोर्स है। दूसरा ग्रेविटेशनल फोर्स, तीसरा इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। याद रखो ये तीनों फोर्स कंजर्वेटिव फोर्स है। तो जब भी हम कंजर्वेटिव फोर्स के अगेंस्ट वर्क करेंगे, ये कंजर्वेटिव फोर्स के अगेंस्ट वर्क हमेशा किसमें जाके स्टोर होता है? पोटेंशियल एनर्जी में जाके स्टोर होता है। तो रियल गैस के पास दो एनर्जी होगी, kinetic energy and potential energy. अगर मैं इन दोनों एनर्जीज को ऐड कर दूँ तो मेरे को गैस की क्या मिल जाएगी? गैस की इंटरनल एनर्जी मिल जाएगी। चेक कर लो अब ये बात क्लियर हुई या नहीं हुई।
Yes sir.
Yes, sir.
तो यार अगर मैं इसी चीज को मैथमेटिकल वे में लिखूं तो मैथमेटिकल वे में हम सीधा सीधा ये कहेंगे कि internal energy is a function of, कि इंटरनल एनर्जी किस किस पे डिपेंड करेगी? It's a function of volume and temperature. लेकिन ये रिलेशन सिर्फ रियल गैसेस के लिए या लिक्विड्स वगैरह के लिए वैलिड है, आइडियल गैस के लिए वैलिड नहीं है। क्यों? क्योंकि आइडियल गैस में हम क्या कर लेते हैं, आइडियल गैस में हम इंटरमोलिकुलर फोर्सेस को जीरो मान लेते हैं। जीरो मतलब निग्लेक्ट कर लेते हैं। भाई आइडियल गैस में अजम्पशन है ये कि हम आइडियल गैस को अज्यूम कर रहे हैं कि ये इजीली फ्लो कर सकती है, इसके अंदर कोई इंटरमोलिकुलर फोर्सेस नहीं है। तो अगर आइडियल गैस के अंदर कोई इंटरमोलिकुलर फोर्सेस नहीं है तो क्या उसके अंदर कोई कंजर्वेटिव फोर्स की वजह से पोटेंशियल एनर्जी आएगी?
No sir.
नहीं आएगी। तो उस केस में हमारा रिलेशन क्या बन जाएगा कि भैया U is just a function, ये सिर्फ एक ही चीज पे डिपेंड करती है और सिर्फ और सिर्फ किस पे डिपेंड करती है? टेम्परेचर पे डिपेंड करती है। हमें रियल गैस के बारे में नहीं पढ़ना, हमें सिर्फ किसके बारे में पढ़ना है? आइडियल गैस के बारे में पढ़ना है। तो मेरे को सिर्फ यही रिलेशन फॉलो करके चलना है कि हमारी इंटरनल एनर्जी सिर्फ और सिर्फ किस पे डिपेंड करेगी? सिर्फ और सिर्फ टेम्परेचर पे डिपेंड करेगी। चेक करके बताओ, यहां तक कोई डाउट है तो पूछो
No sir.
भाई, बाकी किसी को कोई डाउट?
No, sir.
चलो डन। अब यार एक चीज सोच के बताओ, सपोज मैंने कहा कि इंटरनल एनर्जी मेरा सिर्फ और सिर्फ टेम्परेचर पे डिपेंड कर रही है, तो अगर मैं टेम्परेचर इंक्रीज कर रहा हूं अपने गैस का या अपने सिस्टम का, तो बताओ इंटरनल एनर्जी पे क्या फर्क पड़ेगा? इंटरनल एनर्जी इंक्रीज कर जाएगी। टेम्परेचर डिक्रीज करूंगा तो इंटरनल एनर्जी पे क्या फर्क पड़ेगा?
Decrease हो जाएगी।
वेरी गुड, डिक्रीज हो जाएगी। लेकिन अगर टेम्परेचर कांस्टेंट कर दूं तो क्या फर्क पड़ेगा?
तो याद रखो हमारी इंटरनल एनर्जी भी क्या बन जाएगी? कांस्टेंट बन जाएगी और चेंज इन इंटरनल एनर्जी कितना आ जाएगा?
Zero.
Zero.
Zero आ जाएगा। क्या ये बात समझ में आ रही है आपको?
Yes sir.
Yes sir.
तो यही चीज, अब मैं इसको इरेज कर रहा हूं, यही चीज मैं आपको समझाना चाह रहा हूं एक सिंपल चीज से यार कि हमारे पास अलग-अलग टाइप के प्रोसेस होते हैं। केमिस्ट्री में थोड़ा बहुत पढ़ रखा होगा, नहीं भी पढ़ रखा तो कोई बात नहीं, हम तो बिल्कुल जीरो से लेके चल रहे हैं। कि सपोज मैं आइसोथर्मल प्रोसेस की बात कर रहा हूं, आइसोथर्मल प्रोसेस, तो आइसोथर्मल प्रोसेस में आपको पता है टेम्परेचर क्या रहता है? कांस्टेंट रहता है।
Constant.
तो अगर टेम्परेचर कांस्टेंट रहता है तो याद रखना इस केस में आप अपने डेल्टा यू को क्या रख दोगे? डेल्टा You को जीरो रख दोगे।
Zero.
डेल्टा यू जीरो होने का मतलब है कि इंटरनल एनर्जी क्या रहेगी? कांस्टेंट रहेगी। सिमिलरली एक दूसरा प्रोसेस आएगा आपके पास, cyclic process. Cyclic process, cyclic process क्या होता है?
Sir जिसकी इनिशियल और फाइनल पॉइंट एक ही होता है।
बिल्कुल, जिसकी इनिशियल स्टेट और फाइनल स्टेट बिल्कुल सेम होते हैं। तो यार अगर एक साइक्लिक प्रोसेस ले रहा हूं जिसकी इनिशियल स्टेट और फाइनल स्टेट सेम है, मतलब सपोज ये मैंने एक साइक्लिक प्रोसेस का ग्राफ ड्रॉ कर दिया कि भैया ये एक साइक्लिक प्रोसेस का ग्राफ है। स्टार्ट किया था उसने ए से, ए से गया बी, बी से सी, सी से फिर D and then again D से ए। तो यार इस केस में जो टेम्परेचर, जो कंडीशंस मेरी पहले ए पे रही होगी वही फाइनल भी हो जाएगी। तो मेरे को बताओ इस केस में भी डेल्टा यू की वैल्यू कितनी लिखूंगा?
Zero.
Zero. क्यों जीरो? क्योंकि अगर मैंने टेम्परेचर टी से स्टार्ट किया था तो घूम फिर के वापस मैं कितने टेम्परेचर पे आ गया? टी Temperature पे ही आ गया घूम फिर के।
T temperature.
तो भैया इस केस में भी हमारा temperature initial point and final point का क्या हो गया? सेम हो गया। इसलिए डेल्टा यू साइक्लिक प्रोसेस के केस में भी हम हमेशा क्या रखेंगे? हम जीरो ही रखेंगे। प्लीज सब लोग चेक करके बताओ इसमें कोई डाउट तो नहीं है किसी को?
No sir.
Done. अभी और भी डिटेलिंग में बात करनी है, पहले आराम से यहां तक नोट डाउन कर लो, चेक कर लो।
Done sir.
Done, चलो भाई बहुत बढ़िया। अगर अब आपको यहां तक का कॉन्सेप्ट भी क्लियर है तो आपको एक और टर्म पता होना चाहिए।
Good morning
तो बिल्कुल, हाँ बोलो, कुछ डाउट था साहिल?
sir.
हाँ
इंटरनल एनर्जी जो है वो मॉलिक्यूल्स की मोशन पर डिपेंड करेगी कि नहीं?
हाँ बिल्कुल, मॉलिक्यूल के मोशंस पे डिपेंड कर रही है, तभी तो टेम्परेचर पे कर रही है सिर्फ। बिल्कुल,
ओके ओके ओके।
इंटरनल एनर्जी का मतलब ही यही है कि गैस की इंटरनल, लिक्विड की इंटरनल, मतलब क्या कि भैया मेरे को गैस वगैरह से कोई लेना देना नहीं है, उसके मॉलिक्यूलर मूवमेंट से लेना देना है। इंटरनल का मतलब ये है। अब मेरे को ये देखना कि गैस का मॉलिक्यूल का जो मूवमेंट है वो किस पे डिपेंड करेगा। तो एक तो वो उसके ऊपर कितना फोर्स लग रहा है उस पर डिपेंड करता है साहिल, और एक उसके टेम्परेचर पे डिपेंड करता है। लेकिन फोर्स को हमने आइडियल गैस के केस में कैंसिल कर दिया और हम सारी चीजें आइडियल गैस के लिए ही पढ़ेंगे, तो इसलिए चाहे आइसोथर्मल प्रोसेस हो चाहे साइक्लिक प्रोसेस हो, इसमें मैं फोर्स को जीरो मान के सिर्फ टेम्परेचर का डिपेंडेंस देख रहा हूं।
ठीक है साहिल, क्लियर है?
Yes sir, done.
Done, बढ़िया। अब यार एक चीज समझो यार, हमारे पास एक टर्म होता है जिसको हम कहते हैं स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी। अब याद रखो ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है क्योंकि अब ये हर जगह यूज होगा, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी। तो मेरे को बताओ what is the definition और क्या कॉन्सेप्ट है स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी का, जिसको हम डिनोट करते हैं सी से या किसी बुक्स में एस से डिनोट किया हुआ है। तो बताओ क्या कॉन्सेप्ट है स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी का?
सर किसी भी अ, एक मोल सब्सटेंस का टेम्परेचर वन डिग्री राइज करने के लिए जितनी हीट चाहिए होती है।
भाई वेरी गुड। कि सपोज मैं एक ऑब्जेक्ट ले रहा हूं, इस ऑब्जेक्ट के मैं हर चीज फिक्स कर रहा हूं, स्पेसिफिक, स्पेसिफिक का मतलब हर चीज फिक्स कर देना। तो मैंने इसका मास फिक्स किया, मास कितना है? यूनिट मास। यूनिट मास का मतलब क्या होता है? यूनिट मास का मतलब वन, या तो वन ग्राम या तो वन किलोग्राम, ठीक है। और मैं इसका टेम्परेचर भी इंक्रीज कराना चाहता हूं बाय यूनिट। अगेन यूनिट का मतलब क्या? सिर्फ वन डिग्री सेल्सियस इंक्रीज कराना चाहता हूं। भाई ध्यान दे लो क्या बोल रहा हूं मैं, कि मैं क्या करना चाहता हूं, ये कोई भी एक ऑब्जेक्ट है, कोई भी एक मटेरियल है, इसका मास मैंने फिक्स कर दिया, यूनिट मास मतलब वन ग्राम या वन किलोग्राम, और मैंने इसका टेम्परेचर भी फिक्स कर दिया, मतलब यूनिट टेम्परेचर वन डिग्री सेल्सियस। तो अगर मैं इसका टेम्परेचर इंक्रीज कराना चाहता हूं या डिक्रीज कराना चाहता हूं तो मेरे को क्या करना पड़ेगा? कुछ ना कुछ हीट सप्लाई करनी पड़ेगी या हीट एक्सट्रैक्ट करनी पड़ेगी। अगर मैं इसका टेम्परेचर इंक्रीज कराना चाहता हूं तो मेरे को क्या कराना पड़ेगा? इसको हीट सप्लाई करनी पड़ेगी। तो मुझे इसको कितनी हीट सप्लाई करनी है वो चीज हमारी क्या कहलाती है? Specific heat capacity. Check करके बताओ ये क्लियर है?
Yes sir.
तो डेफिनेशन से अगर आप देखो, डेफिनेशन से आपको फॉर्मूला मिल जाएगा। क्या फॉर्मूला मिल जाएगा? स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी, ये अमाउंट ऑफ हीट है, तो अमाउंट ऑफ हीट है to increase the temperature of unit mass, मतलब मास को वन बनाना है तो मास से डिवाइड कर दो, टेम्परेचर को भी वन बनाना है तो टेम्परेचर से भी डिवाइड कर दो। तो ये हमारे पास फॉर्मूला आ गया भैया स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी का, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी का। लेकिन अब एक चीज ध्यान देनी है, वो क्या यार मेरे को बताओ इस फॉर्मूले के हिसाब से मेरी स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी किस किस फैक्टर पे डिपेंड कर रही है? एक तो वो डिपेंड कर रही है क्यू पे और एक वो डिपेंड कर रही है डेल्टा टी पे, इन दो फैक्टर्स पे डिपेंड कर रही है। तो यार एक बात बताओ, अलग-अलग प्रोसेस को डिस्कस करते हैं, अलग-अलग प्रोसेस को। भैया ध्यान देना, अगर मैं आइसोथर्मल प्रोसेस की बात कर रहा हूं, आइसोथर्मल प्रोसेस के लिए डेल्टा टी जीरो होता है, तो मेरे को बताओ सी की वैल्यू कितनी आएगी? शायद से आपको मेरी बात नहीं समझ में आई जो मैं एक्सप्लेन करना चाह रहा हूं।
रिपीट कर देता हूं। मैंने कहा स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी का मतलब क्या है, किसी भी एक बॉडी का टेम्परेचर एक डिग्री सेल्सियस से इंक्रीज करना, लेकिन उस बॉडी का मास भी वन होना चाहिए। अब मैंने इस फॉर्मूला आपको लिख के दे दिया स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी का। मैं कह रहा हूं स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी किस किस फैक्टर पे डिपेंड कर रही है। तो मेनली देखा जाए तो वो एक हीट पे डिपेंड कर रही है क्यू पे, और एक डेल्टा टी पे डिपेंड कर रही है। तो इसकी वजह से स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी पे क्या क्या फर्क पड़ रहा है समझो। अगर मैं आइसोथर्मल प्रोसेस की बात कर रहा हूं तो टेम्परेचर जीरो हो गया, डेल्टा टी जीरो हो गया, टेम्परेचर कांस्टेंट, तो इस केस में सी की वैल्यू कितनी आएगी मेरे को ये बताओ।
Sir infinite.
Very good, infinite आएगी। सिमिलरली सपोज मैंने एक सेकंड प्रोसेस लिया, एडियाबैटिक प्रोसेस। क्या आपको पता है what is adiabatic process, इसमें क्या चीज होती है?
सर एक्सचेंज ऑफ हीट नहीं होता है।
भैया इतना बेसिक बेसिक चीजें केमिस्ट्री में भी पढ़ रखा है भाई। एडियाबैटिक प्रोसेस का मतलब है कि हीट फ्लो नहीं करनी चाहिए बिल्कुल भी। हमारा जो पूरा का पूरा सिस्टम होगा वो कैसा होगा, इंसुलेटेड सिस्टम, मतलब उससे हीट एक्सचेंज हो ही नहीं सकती। तो अगर Q zero है तो मेरे को बताओ C की वैल्यू कितनी आएगी अब?
Zero.
Zero. Very good. Similarly अब ध्यान दो इधर कि यार अगर मैं ले रहा हूं आइसोकोरिक प्रोसेस, आइसोकोरिक प्रोसेस का मतलब समझ रहे हो आप?
Volume constant.
isochoric process का मतलब है कि वॉल्यूम कांस्टेंट होना चाहिए। आप एक चीज बताओ, कंटेनर का वॉल्यूम कांस्टेंट कर रहे हो, कंटेनर का वॉल्यूम अगर आप कांस्टेंट कर रहे हो तो इस केस में गैस का टेम्परेचर इंक्रीज कराने के लिए आपको ज्यादा मेहनत लगेगी या कम मेहनत लगेगी? यार एक तो प्लीज सब रिस्पॉन्ड करा करो, हाँ या ना कुछ भी बोल दिया करो, चाहे आ रहा हो या ना आ रहा हो बोल दिया करो। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपने ये चीज सुनी है कि अगर हमें कभी भी जैसे पानी गर्म करना है या कोई भी चीज गर्म करनी है तो कंटेनर के ऊपर एक ढक्कन लगा दो, भैया हमें ढक के गर्म करना चाहिए हर चीज को।
Yes sir.
ये तो सुना होगा ना। तो इसके पीछे क्या लॉजिक है?
ये
इसके पीछे क्या लॉजिक है कि हमेशा चीजों को ढक के गर्म करना चाहिए? क्योंकि यार सिंपल लॉजिक है कि अगर आप किसी भी चीज को कवर करके गर्म कर रहे हो तो मतलब आपने वॉल्यूम को कांस्टेंट कर दिया है। अगर आपने वॉल्यूम को कांस्टेंट कर दिया है तो जैसे जैसे आप इसको हीट सप्लाई करोगे, जैसे जैसे आप इसको हीट सप्लाई करोगे, हमारे मॉलिक्यूल्स का जो टेम्परेचर है वो इंक्रीज करने लग जाएगा। अब ये जल्दी इंक्रीज करेगा। जल्दी इंक्रीज क्यों करेगा? क्योंकि भैया अब इस मॉलिक्यूल्स के पास एक्सपेंशन करने का कोई रास्ता नहीं है, तो इसलिए अब इसका टेम्परेचर जल्दी इंक्रीज हो जाएगा। तो याद रखो इस केस में हमारे पास सी की जो वैल्यू होगी, मतलब जो मेरे को हीट चाहिए गर्म करने के लिए, वो कम हीट में ही गर्म हो जाएगा। इसलिए हम कहते हैं कि चीजों को ढक के गर्म करना चाहिए। I hope सबको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा।
Yes sir.
Done, बढ़िया।
Yes sir.
सिमिलरली बस एक लास्ट, उसके बाद हम अपना टॉपिक शुरू कर देंगे यार, न्यूमेरिकल वाला पार्ट। लास्ट है आइसोबारिक प्रोसेस। आइसोबारिक प्रोसेस का मतलब क्या है कि हमारा प्रेशर कांस्टेंट रहना चाहिए भैया, वॉल्यूम इंक्रीज या डिक्रीज करेगा। अब समझो इस चीज को, ये फोर्थ वाला ही थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है कि यार ये मैंने एक कंटेनर लिया और ये मैंने इसका पिस्टन लिया, अब ये पिस्टन मूव कर सकता है, अब पिस्टन मूव कर सकता है। तो यार अब जैसे ही आप इसको हीट सप्लाई करोगे, हमारे गैस के मॉलिक्यूल्स का टेम्परेचर क्या होगा? इंक्रीज करेगा। प्रेशर क्या करेगा? अगर मैं हीट सप्लाई कर रहा हूँ, टेम्परेचर इंक्रीज करेगा तो प्रेशर पे क्या फर्क पड़ेगा? प्रेशर भी इंक्रीज करेगा। तो इसकी वजह से गैस के मॉलिक्यूल्स है ना, इस पिस्टन को स्ट्रांगली हिट करेंगे, बहुत जोर जोर से हिट करेंगे, तो ये पिस्टन ऊपर की तरफ मूव कर जाएगा। अगर पिस्टन ऊपर की तरफ मूव कर गया तो मेरे गैस के मॉलिक्यूल्स क्या करने लग जाएंगे? मेरे गैस के मॉलिक्यूल्स एक्सपैंड करने लग जाएंगे। और एक्सपैंड के टाइम पे टेम्परेचर क्या होने लग जाता है? एक्सपैंड के टाइम पे टेम्परेचर डिक्रीज होने लग जाता है।
डिक्रीज
तो यार मेरे को बताओ, अब इस केस में आपको ज्यादा हीट सप्लाई करनी पड़ेगी टेम्परेचर इंक्रीज कराने के लिए या कम हीट सप्लाई करनी पड़ेगी थर्ड वाले केस के कंपैरिजन में?
सर ज़्यादा।
ये ज़्यादा।
ज़्यादा।
भाई सबको समझ में आनी चाहिए, ज्यादा ज्यादा क्यों ज्यादा? क्योंकि अगर मैं हीट सप्लाई कर रहा हूं तो हमारा पिस्टन एक्सपैंड करके सेम टाइम पे टेम्परेचर डिक्रीज करा रहा है। तो अगर मेरे को टेम्परेचर इंक्रीज कराना है तो मेरे को और अमाउंट ऑफ हीट फ्लो करानी पड़ेगी, ताकि जो ये टेम्परेचर डिक्रीज हो रहा है, मेरा टेम्परेचर इंक्रीज इस डिक्रीज वाली वैल्यू से ज्यादा होना चाहिए। तो इस केस में जो आपको हीट सप्लाई करनी है वो ज्यादा करनी है। अब प्लीज एक बार अच्छे से टाइम लो और चेक कर लो, इन चार प्रोसेस में कोई डाउट तो नहीं है, तो मैं फिर आपको फाइनल फॉर्मूला लिख के दे दूं कि क्या आएगा फाइनल फॉर्मूला। कि आइसोथर्मल प्रोसेस में हमारी स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी इन्फानाइट आ रही है, एडियाबैटिक प्रोसेस में जीरो आ रही है, आइसोकोरिक प्रोसेस में हमें कम हीट देनी पड़ेगी चीजों को गर्म करने के लिए क्योंकि वॉल्यूम कांस्टेंट है और एक्सपैंड नहीं हो पा रहा है। लेकिन फोर्थ प्रोसेस में हमें ज्यादा हीट देनी पड़ेगी, क्यों? क्योंकि वॉल्यूम कांस्टेंट नहीं है। और यही चीज हो रही है कि अगर आप चीजों को ढक के गर्म नहीं कर रहे हो, कवर करके गर्म नहीं कर रहे हो, तो वॉल्यूम एक्सपैंड करेगा, तो उस केस में आपको ज्यादा हीट देनी पड़ती है, तो ज्यादा एनर्जी लॉस, आपकी ज्यादा गैस यूटिलाइज होगी, सिलेंडर वगैरह वाली गैस। तो इसलिए भैया इसमें स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी की वैल्यू मोर आएगी। तो यार हमने क्या देखा कि हर एक प्रोसेस में स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी की वैल्यू अलग अलग आ रही है ना, तो हम क्या करेंगे, हम सिर्फ दो प्रोसेस लेके चलेंगे और उन दो प्रोसेस के लिए हम स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी लिखेंगे। हम सिर्फ दो प्रोसेस के लिए स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी कंसिडर करेंगे। तो भैया ध्यान दो, हम एक कंसीडर करेंगे कांस्टेंट वॉल्यूम पे, तो कांस्टेंट वॉल्यूम पे जो स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी आएगी उसको हम लिखेंगे सीवी, और एक आएगी कांस्टेंट प्रेशर पे, कांस्टेंट प्रेशर पे जो स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी आएगी उसको हम क्या लिखेंगे, सीपी।
जी।
और अभी आपने बोला कौन सी वैल्यू ज्यादा होगी, अभी आपने बोला सर सीपी की वैल्यू ज्यादा होगी, तो सीपी सीवी से बड़ा है, अगर सीपी सीवी से बड़ा है तो इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करूंगा तो मेरे को किसकी वैल्यू मिलेगी?
सीपी सीवी से बड़ा है तो इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करूँगा तो मेरे को कोई ना कोई वैल्यू मिलेगी और ये वैल्यू हमें मिलती है यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है और इस फॉर्मूले का नाम क्या है? मेयर्स फॉर्मूला। कि सीपी हमारा सीवी से बड़ा होता है, इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमें यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट मिल जाता है। आपको यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट की वैल्यू पता होगी, कितनी होती है यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट की वैल्यू? भैया कुछ भी याद नहीं है, सब कुछ भूल चुके हो। केमिस्ट्री में क्या पढ़ा, फिजिक्स में क्या पढ़ा, कुछ नहीं पता। 25 बाई थ्री या फिर 8.314। बाकी मैंने आपको हमेशा बता रखा है, चीजों को हमेशा फ्रैक्शन में रखने की कोशिश करना, तो आर की वैल्यू को हमेशा 25 बाई थ्री ही लेके चलना। बचा एसआई यूनिट, तो सी की वैल्यू मैंने लिखी Q by M delta T, तो मेरे को बताओ इधर एसआई यूनिट क्या लिखूं मैं? 25 बाई थ्री, ये एसआई यूनिट क्या लिखूं यहाँ पे? फॉर्मूले को देख के बताओ भाई। क्यू का एसआई यूनिट, हीट का एसआई यूनिट जूल्स, मास का SI unit kilograms, temperature का एसआई यूनिट केल्विन।
KG
केल्विन।
केल्विन।
बस हो गया यार, सिंपल। अब ये मैंने सारी इंफॉर्मेशन आपको इंटरनल एनर्जी की दे दी है, स्पेसिफिक हीट की। तो याद रखो इंटरनल एनर्जी के लिए, इंटरनल एनर्जी के लिए हम हमेशा फॉर्मूला यूज करेंगे एमसीवी डेल्टा टी या फिर एनसीवी डेल्टा टी। मास या नंबर ऑफ मोल्स जो भी हमें गिवन होगा उसके टर्म्स में बात करेंगे और हम हमारे पास इंटरनल एनर्जी का फॉर्मूला यूज करेंगे एनसीवी डेल्टा टी, कि कांस्टेंट वॉल्यूम पे टेम्परेचर इंक्रीज कराने के लिए कितनी एनर्जी चाहिए, वो हमारी इंटरनल एनर्जी होगी। कि कांस्टेंट वॉल्यूम पे टेम्परेचर इंक्रीज कराने के लिए कितनी एनर्जी चाहिए, that is हमारी इंटरनल एनर्जी।
सर एक बार वो आइसोबेरिक प्रोसेस वाला कर दो रिपीट।
आइसोबोरिक ऐसे बारी वाले प्रोसेस दोबारा बताना है, ठीक है, रिपीट। यार आइसोबारिक प्रोसेस में दिक्कत क्या है, वॉल्यूम कांस्टेंट नहीं है, तो जैसे ही मैं अपने गैस को हीट करूँगा मेरा गैस एक्सपैंड करने लगेगा। अगर एक्सपैंड कर रहा है तो मैं टेम्परेचर इंक्रीज करा रहा था हीट सप्लाई करके, लेकिन सपोज मैंने टेम्परेचर कितना इंक्रीज कराया, अज्यूम कर लो कि सपोज मैं टेम्परेचर इंक्रीज कराना चाहता हूँ टोटल 10 डिग्री सेल्सियस, सपोज मैं टोटल इतना टेम्परेचर इंक्रीज कराना चाहता हूँ, भैया मैंने हीट दी 10 डिग्री सेल्सियस इंक्रीज कराने के लिए, लेकिन एक्सपेंशन की वजह से टेम्परेचर डिक्रीज भी होगा। सपोज टेम्परेचर डिक्रीज हो गया 5 डिग्री सेल्सियस, तो जो भी मैंने हीट सप्लाई करी है वो सिर्फ कितना टेम्परेचर इंक्रीज करा पा रही है, सिर्फ 5 डिग्री सेल्सियस इंक्रीज करा पा रही है, लेकिन मेरे को टोटल कितना इंक्रीज कराना था, 10, तो मेरी हीट तो सिर्फ 5 करा पा रही है, तो मतलब मेरे को और 5 इंक्रीज कराने के लिए और ज्यादा हीट देनी पड़ेगी। क्या ये प्रोसेस समझ में आ रहा है अब?
Yes sir.
तो इसलिए आइसोकोरिक, अ, आइसोबारिक प्रोसेस में हमेशा आपको ज्यादा हीट देनी पड़ती है टेम्परेचर इंक्रीज कराने के लिए।
यस।
डन। भैया यहाँ तक हो गया तो बताओ फिर मैं आगे बढ़ूं।
Done sir.
Done,
Done
Done sir.
चलो बढ़िया। अब यार एक और चीज आ गई, आपने बोला कि अगर हम कभी भी टेम्परेचर इंक्रीज करा रहे हैं तो हमें कुछ ना कुछ हीट चाहिए, हमें कुछ ना कुछ हीट चाहिए। हीट का फॉर्मूला क्या है? हीट का formula M C delta T होता है। ये हीट का फॉर्मूला है। कितनी हीट चाहिए, क्योंकि अभी अभी मैंने फॉर्मूला लिखवाया ना, C equals to M delta T, तो यहाँ से हीट का फॉर्मूला आ गया कि अगर किसी भी सिस्टम की हीट इंक्रीज करानी है, चाहे जितना मर्जी मास हो, जैसे फॉर एग्जांपल अब मास जितना मर्जी ले लो, मास मैंने ले लिया थ्री किलोग्राम्स, टेम्परेचर जितना मर्जी इंक्रीज कराना है आपको, सपोज टेम्परेचर इंक्रीज कराना है आपको फिफ्टी डिग्री सेल्सियस, तो अगर आपको इसको हीट सप्लाई करनी है, कितनी हीट सप्लाई करनी है, उसका फॉर्मूला हो जाएगा एम सी डेल्टा टी। लेकिन अब इस फॉर्मूले की गहराइयों में जाओ कि यार इधर तो टेम्परेचर इंक्रीज कराना था तो समझ में आ रहा है कि मैं ये वाला फॉर्मूला यूज करूँगा, लेकिन कुछ प्रोसेस ऐसे होते हैं, कुछ प्रोसेस ऐसे होते हैं जिनमें आप हीट सप्लाई करे जा रहे हो फिर भी टेम्परेचर इंक्रीज नहीं कर रहा। जैसे एग्जाम्पल, आपको पता है melting of ice, melting of ice कितने टेम्परेचर पे होती है? हैं? कोई कुछ नहीं बोला भैया, आइस कितने टेम्परेचर पे मेल्ट करती है? सपोज ये मैंने कंटेनर लिया, इसमें ग्लास आई, वो ग्लास कंटेनर, इसमें आइस डाल दी, इसको मैं नीचे से हीट सप्लाई कर रहा हूँ, तो यार आपको पता होगा हमारी आइस मेल्ट करती है जीरो डिग्री सेल्सियस पे, और ये कांस्टेंट टेम्परेचर पे मेल्ट करती है, कांस्टेंट टेम्परेचर पे। कांस्टेंट टेम्परेचर का मतलब क्या है, जब आपकी आइस मेल्ट हो रही होगी तो आइस का टेम्परेचर इंक्रीज नहीं करेगा जब तक ये सारी की सारी मेल्ट ना हो जाए। आइस मेल्ट करती है जीरो डिग्री कांस्टेंट टेम्परेचर पे। तो आप एक चीज सोच के बताओ यार, मैं तो नीचे से हीट सप्लाई कर रहा हूँ लेकिन फिर भी इसका टेम्परेचर इंक्रीज नहीं हो रहा, तो ऐसा क्यों कि मैं हीट सप्लाई कर रहा हूँ फिर भी टेम्परेचर इंक्रीज नहीं हो रहा?
तो टेम्परेचर कांस्टेंट है।
वही तो मेरा क्वेश्चन है कि टेम्परेचर कांस्टेंट हो रहा है तो ये हीट जा कहाँ रही है? सुहानी रिपीट कर रहा हूँ क्वेश्चन, मैं नीचे से हीट दे रहा हूँ कंटेनर को, तो कंटेनर की जो हीट है वो आइस को मेल्ट कर रही है, जीरो डिग्री सेल्सियस पे टेम्परेचर कांस्टेंट है। तो हमारे इस फॉर्मूले के हिसाब से अगर मैं हीट सप्लाई कर रहा हूँ तो मेरा टेम्परेचर क्या होना चाहिए? टेम्परेचर इंक्रीज या डिक्रीज होना चाहिए, लेकिन इधर टेम्परेचर कांस्टेंट है। तो क्वेश्चन यही है कि भैया ये हीट जा कहाँ रही है फिर? तो याद रखो ये हीट आइस को मेल्ट करने में काम आ रही है।
तो जब भी हमारी आइस की मेल्टिंग होगी, हमारा टेम्परेचर इंक्रीज नहीं होगा। तो इस केस में आप हीट का ये वाला फॉर्मूला यूज नहीं कर सकते, क्योंकि हमारी हीट पूरी की पूरी मेल्टिंग में यूटिलाइज हो रही है। तो इस केस में हम कौन सा फॉर्मूला यूज करते हैं? इस केस में हम फॉर्मूला यूज करते हैं M equals to L F, जहां पे एल एफ क्या होता है? एल एफ होता है latent heat of, latent heat of fusion.
Fusion.
Latent heat of fusion को हमें हिडन हीट भी कहते हैं। हिडन हीट, हिडन हीट का मतलब है कि ये एक ऐसी हीट है जो मेरे को टेम्परेचर चेंज में दिखाई नहीं देगी। ये हीट पूरा का पूरा इसका फेज चेंज करने में काम आ रही है, आइस से सॉलिड से लिक्विड में कन्वर्ट करने के काम आ रही है। तो फेज चेंज करने के वक्त भी हमें एक हीट चाहिए होती है, और इस फेज चेंज के टाइम पे, इस फेज चेंज के ड्यूरेशन पे याद रखो टेम्परेचर हमेशा क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है। यार प्लीज सब लोग चेक करो, सबको समझ में आ भी रहा है या मैं सिर्फ बोल रहा हूं। अगर नहीं समझ में आ रहा है तो प्लीज बोल देना, मैं रिपीट करूंगा, किसी और तरीके से समझाऊंगा।
Done sir.
Done Sahil, very good. Similarly अब जब लिक्विड बॉईल कर रहा है, स्टीम में कन्वर्ट हो रहा है, तो लिक्विड बॉईल कितने टेम्परेचर पे होता है?
Hundred degree Celsius.
Very good. तो बॉइलिंग ऑफ वाटर हमारी 100 डिग्री सेल्सियस पे होती है और इस टेम्परेचर में वो स्टीम में कन्वर्ट होती है। तो याद रखो इधर भी टेम्परेचर क्या है, कांस्टेंट है। टेम्परेचर कांस्टेंट है तो इसलिए जब हमारा वाटर स्टीम में कन्वर्ट होगा तो फिर से मैं जो भी हीट सप्लाई करूंगा वो हीट की वजह से टेम्परेचर इंक्रीज नहीं करेगा। मैं कंटिन्यूअसली हीट सप्लाई कर रहा हूं, अब ये हीट हमारी फेज चेंज करा रही है तो टेम्परेचर इंक्रीज नहीं करेगा। तो अब आप कौन सा फॉर्मूला यूज करोगे? आप Q equals to M L वाला ही फॉर्मूला यूज करोगे, लेकिन इधर एल एफ की जगह बन जाएगा एल वी, जहां पे एल वी क्या होता है? एल वी होता है latent heat of Vaporisation.
Vaporization.
Vaporisation. अब एक चीज बताओ, इसके ऊपर ये क्वेश्चन आया हुआ है, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन, कि सपोज मैं कह रहा हूं कि, अ, अज्यूम कर लो बस कि आपके ऊपर एक गर्म पानी गिर रहा है 100 डिग्री सेल्सियस वाला और एक स्टीम है वो गिर रही है 100 डिग्री सेल्सियस वाली, कौन ज्यादा इंजुरी देगी, हॉट वाटर या फिर स्टीम?
Sir steam देगी क्योंकि उसके पास लेटेंट हीट होगी।
भाई वेरी गुड। अगर मैं वाटर ले रहा हूं 100 डिग्री सेल्सियस पे और स्टीम ले रहा हूं 100 डिग्री सेल्सियस पे, और मैं कह रहा हूं कि भैया मेरा हाथ दोनों पे गया, वाटर हाथ पे गर्म पानी गिरा और हाथ पे स्टीम आई, तो ज्यादा इंजुरी याद रखना स्टीम देगी। क्यों? क्योंकि भैया हमारे वाटर के पास तो Q equals to M S delta T, बस इतनी ही हीट है जो उसका टेम्परेचर इंक्रीज हुआ। लेकिन स्टीम के पास क्या है? स्टीम के पास ये Q equals to M L जितनी हीट एक्स्ट्रा है जो इसने फेज चेंज में यूज करी थी।
स्टीम के पास एक तो Q equals to M S delta T तो थी थी जो इसका टेम्परेचर इंक्रीज हुआ, plus Q equals to M L, इतनी हीट एक्स्ट्रा है इसके पास, क्योंकि जब ये वाटर से स्टीम में कन्वर्ट हुई होगी तो इतनी हीट इसने अपने अंदर हाइड कर ली होगी, तो स्टीम के पास ज्यादा एनर्जी होती है, इसलिए ज्यादा इंजुरी देती है। क्या भैया कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया है सबको?
Yes sir.
Yes sir.
डन। इसलिए आपको पता है जैसे सेम चीज आपको ज्यादा स्किन बर्न कौन देगा, चिल वाटर या फिर आइस एट जीरो डिग्री सेल्सियस? आपको ये भी पता है ना कि ठंडी चीज भी स्किन बर्न करती है।
Yes sir.
सर।
जैसे अगर आप सपोज वो कुछ लोग फेस पैक के हिसाब से आइस रब करते हैं अपने फेस पे, तो आइस भी स्किन बर्न कर सकती है। क्यों? क्योंकि आइस क्या है भैया, इसके पास फिर से ये हीट ज्यादा एक्स्ट्रा अमाउंट में होगी, तो इसलिए ये ज्यादा बर्न देने के चांसेस रखती है। आई होप आप कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। मैं क्वेश्चन दे रहा हूँ भैया, क्वेश्चन ट्राई करना है। Done done done,
Done sir.
Yes sir.
चलो बढ़िया। तो आज भैया ये एक क्वेश्चन आया हुआ क्वेश्चन है, इसी को ट्राई कर लेते हैं। क्वेश्चन भाई, क्वेश्चन कह रहा है कि हमने क्या लिया, 0.15 केजी ऑफ आइस ली, 0.15 केजी ऑफ आइस कितने टेम्परेचर पे ली है, एट 0 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पे ली है। इसको हमने मिक्स कर दिया है वाटर के साथ, मिक्स्ड विद वाटर। कितना लिया है वाटर? वाटर लिया है 0.30 किलोग्राम्स, और कितने टेम्परेचर पे लिया है, एट 50 डिग्री सेल्सियस पे लिया है। तो क्वेश्चन रिपीट कर रहा हूं भाई, हमने आइस ली 0 डिग्री सेल्सियस पे, आइस का मास गिवन है 0.15 किलोग्राम्स, इसको पानी के साथ मिक्स कर दिया 0.30 किलोग्राम्स एट 50 डिग्री सेल्सियस। आप और हमारे पास जो रिजल्टेंट टेम्परेचर आ रहा है, टेम्परेचर ऑफ मिक्सचर, जो रिजल्टेंट टेम्परेचर आ रहा है वो आ रहा है हमारे पास 6.7 डिग्री सेल्सियस। हमें क्या बताना है, कैलकुलेट दी, लिखो question, calculate the latent heat of fusion for ice. मेरे को एल एफ कैलकुलेट करना है। Calculate the latent heat of fusion of ice. Question में किसकी वैल्यू गिवन है, specific heat capacity of water given है, और वो कितनी गिवन है, 4200 जूल्स पर किलोग्राम पर केल्विन। ये क्वेश्चन में गिवन है। पहले आप क्वेश्चन चेक करो, आपको क्वेश्चन समझ में आया या नहीं आया।
Yes sir.
डन। अब आप एक चीज खुद सोचो क्या प्रोसेस हो रहा है पूरा। आप पहले प्रोसेस को एनालाइज कर लो। ये क्वेश्चन बहुत सिंपल है, बस थोड़ी सी कैलकुलेशन लंबी हो सकती है, लेकिन क्वेश्चन बहुत सिंपल है। आप एनालाइज करो इस क्वेश्चन को। यार एक बात बताओ, अगर मैं पानी ले रहा हूँ एक ग्लास में, जैसे हम कोल्ड ड्रिंक वगैरह पीते हैं, कोल्ड ड्रिंक ले रहा हूँ और उसमें आइस डाल रहा हूँ, तो हमें पता है कुछ टाइम बाद आइस पूरी की पूरी क्या कर जाती है, मेल्ट कर जाती है। तो हमारा टेम्परेचर इंक्रीज या डिक्रीज होता है सिस्टम का। तो इधर क्वेश्चन ने बोला कि हमारा टेम्परेचर कितना हो गया है पूरे सिस्टम का, पूरे मिक्सचर का, 6.7 डिग्री सेल्सियस। तो मेरे को बताओ किसने हीट गेन करी है आइस में से और वाटर में से, और किसने हीट लूज करी है।
भाई बहुत सिंपल सा एक्सपेरिमेंट है, कोल्ड ड्रिंक में आप आइस डाल रहे हो तो कोल्ड ड्रिंक ठंडी हो जाती है या गर्म हो जाती है?
ठंडी।
सर ठंडी।
तो कोल्ड ड्रिंक पहले ज्यादा टेम्परेचर पे थी, रूम टेम्परेचर पे थी, अब वो ठंडी हो गई है, तो कोल्ड ड्रिंक ने हीट लूज करी है या गेन करी है?
Lose.
Sir lose.
बिल्कुल सही।
लॉक करिए।
तो इधर भी वही चीज हो रही है। तो यार अगर मैं ये कंटेनर के अंदर पानी और पानी के अंदर आइस डाल रहा हूँ, भैया ध्यान दो कि भैया पहले मेरा पानी ज्यादा टेम्परेचर पे था, भैया मेरे को शॉपकीपर ने गरम गरम कोल्ड ड्रिंक दे दी, 50 डिग्री सेल्सियस पे है पानी, इसके अंदर मैंने डाला आइस क्यूब, आइस क्यूब का टेम्परेचर है 0 डिग्री सेल्सियस। तो मुझे पता है कि भाई डेफिनेटली वाटर ने हीट लूज करी होगी, तभी तो वो ठंडी हो गई होगी। तो भैया यहाँ पे लिख लो वाटर ने क्या करी है, बेसिकली हीट लूज करी है। और वाटर का फाइनल टेम्परेचर कितना हो गया है? वाटर का फाइनल टेम्परेचर 6.7 डिग्री सेल्सियस हो गया है। अब जो ये वाटर ने हीट लूज करी है, ये किसको हीट लूज करी होगी इसने? सराउंडिंग को तो नहीं करी है, सराउंडिंग तो इधर मेंशन नहीं है। ये हीट किसको दी होगी इसने?
आइस को।
वेरी गुड,
आइस को।
आई।
आइस को, क्योंकि आइस का टेम्परेचर 0 से लेके 6.7 हो गया है, तो हमारे आइस ने हीट गेन करी है। तो आप कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी लगा दो, सिंपल सी चीज है, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी लगा दो। तो लिखूंगा सोल्यूशन में according to conservation of energy, भाई किसी ने एक हीट लूज करी है और किसी ने एक हीट गेन करी है, तो जितनी हीट लूज हुई है वाटर ने, हीट लूज बाय वाटर, ये सेम किसके बराबर होगी? ये सेम बराबर,
Heat gain by ice.
Heat gain by ice.
very heat gain by ice.
I
मैंने इतना हिंट आपको दे दिया है, अब आप चेक करो। अब प्रोसेस को थोड़ा सा और डिटेल में समझो। यार आइस, क्या आइस 6.7 डिग्री सेल्सियस पे पहुंची तो वो आइस ही रहेगी, आइस वाटर बन जाएगी 6.7 डिग्री सेल्सियस पे?
Water.
वाटर।
वाटर। तो मतलब सबसे पहले क्या हुआ होगा? सबसे पहले आइस मेल्ट हुई होगी 0 डिग्री सेल्सियस कांस्टेंट टेम्परेचर पे। जब वो पूरा की पूरी वाटर में बन गई होगी तब जाके फिर इसका टेम्परेचर 0 से 6.7 इंक्रीज हुआ होगा। भाई I repeat, ice के साथ क्या-क्या हुआ होगा? पहले आइस मेरी मेल्ट हुई होगी कांस्टेंट टेम्परेचर पे, जब वो एक बार पूरी की पूरी वाटर में बन गई है फिर इसका टेम्परेचर इंक्रीज हुआ होगा 0 से लेके 6.7 तक। तो मैं पूरा पूरा स्टेप लिख रहा हूं, कैलकुलेट आप करोगे। Heat lose by water, heat lose by water आप लिखोगे mass of water, specific heat capacity of water into change in temperature. Water का टेम्परेचर कितना चेंज हुआ? 50 से लेके 6.7 तक का। लेकिन आइस ने कितनी हीट गेन करी है? दिवेश सॉरी मैंने आपका आंसर नहीं देखा था। यस आपका आंसर सही है दिवेश।
लेकिन आइस के साथ हीट गेन कैसे हुई? आइस ने सबसे पहले मेल्टिंग ली, तो आइस, अ, मतलब mass of ice into latent heat of fusion plus अब वो वाटर में बन गया है तो मास ऑफ वाटर मतलब मास ऑफ आइस ही लेना है into specific heat capacity of water, और टेम्परेचर चेंज कितना हुआ है जीरो से लेके 6.7 तक। तो इसको हम पॉजिटिव भी लिखना चाहते हैं तो मैं लिखूँगा 6.7 से लेके 0 तक। प्लीज सब लोग चेक कर लो, सबको ये स्टेप बिल्कुल क्लियर हो गए।
Yes sir.
सारी वैल्यू सब्स्टिट्यूट करो और आपको सिर्फ किसकी वैल्यू निकालनी है, एल एफ की वैल्यू निकालनी है। चलो try to complete this steps. Palak आपका आंसर भी वेरी सही है, साहिल क्या बात है, मतलब सबको समझाने से पहले ही आंसर पता था, सबने कैलकुलेट भी कर लिया है, वेरी गुड। रोहित चेक करके बताओ समझ में आ रहा है?
Yes, sir.
ठीक है। क्षितेज बिल्कुल सही, मैं भी तुमसे पूछने ही वाला था। दीक्षा वेरी गुड। तो भैया सबके आंसर्स आ गए हैं, वेरी गुड। कैलकुलेशन मैं आपके ऊपर छोड़ रहा हूँ, बस मैं वैल्यूज लिख देता हूँ ताकि वैल्यूज में आप गलती ना करो। मास ऑफ वाटर हमें कितना गिवन था, 0.30। स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी हमें गिवन है 4200। टेम्परेचर डिफरेंस आप 50 में से सब्ट्रैक्ट कर लेना, ये जितना भी आ रहा हो तो हमें पता है ये कितना आ रहा होगा, ये आ रहा होगा 43.3, क्या यही आ रहा है?
Yes.
माइस ऑफ आस आप आइस आपको गिवन था 0.5, लेटेंट हीट कैलकुलेट करना है, मास ऑफ आइस 0.15 into specific heat of water 4200 और टेम्परेचर डिफरेंस 6.7। तो यार एल एफ की वैल्यू सब लोगों ने बहुत सही कैलकुलेट करके दे दी है, 3.3 into ten to the power five. और इसका एसआई यूनिट क्या होगा? तो मैंने आपको फॉर्मूला बताया Q इक्वल्स टू एम एल, तो एल हो जाएगा Q बाई एम। तो मेरे को बताओ इसका एसआई यूनिट क्या लिखूँगा मैं?
Sir joule per kilogram.
Joules per kilogram. अब इसमें केल्विन नहीं आएगा, जूल्स पर किलोग्राम। केल्विन क्यों नहीं आया टर्म? क्योंकि टेम्परेचर तो कांस्टेंट था।
Yes.
Done sir.
डन भैया। तो इसी एक कॉन्सेप्ट पे ना बाद में एक क्वेश्चन ट्राई कर लेना जो मैं आपको एज अ होमवर्क दे रहा हूँ। लेंथी क्वेश्चन है काफी, ये क्वेश्चन आप एज अ होमवर्क ट्राई करोगे। क्वेश्चन है कि कैलकुलेट द हीट रिक्वायर्ड, कि भैया मेरे को कितनी हीट चाहिए होगी। Calculate the heat required to convert भैया आइस कन्वर्ट करनी है three kilograms of ice, three kilogram of ice at minus twelve degree Celsius to steam at hundred degree Celsius. आपको सारी वैल्यूज क्वेश्चन में गिवन है, जो भी वैल्यूज चाहिए होती है, मतलब स्पेसिफिक हीट की वैल्यू गिवन है, latent heat of fusion given है, लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन, ये सारी वैल्यूज आपको गिवन है। याद रखो कांस्टेंट कुछ याद नहीं रखना, कांस्टेंट की वैल्यूज आपको क्वेश्चन में गिवन होती है। जैसे स्पेसिफिक हीट ऑफ वाटर कितना होता है, 4200 joules per kilogram per kelvin. Latent heat of fusion अभी अभी आपने कैलकुलेट किया कितना होता है इसके लिए, 3.3 into ten to the power five.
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 ऐसे ही लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन की वैल्यू याद रख लो तो अच्छा है, नहीं भी याद हो तो कोई दिक्कत नहीं है। ये वैल्यू होती है 22.6 into ten to the power, uh, five joules per kilogram. तो ये सारी वैल्यूज आपको क्वेश्चन में गिवन है, जो भी आपको वैल्यू चाहिए थी कैलकुलेट कर लोगे अब ये वाला, अगर होमवर्क के लिए दे दूं तो
Yes sir.
बस आप मेरे को स्टेप बता दो कि स्टेप क्या होगा, क्या क्या प्रोसेस होंगे।
Yes sir.
पहले आइस के साथ क्या होगा, आप बस स्टेप बता दो, कैलकुलेशन आप होमवर्क के लिए छोड़ दो। हैं भाई देखो, सबसे पहले हीट चाहिए होगी Q1। किस लिए हीट चाहिए होगी? आइस का टेम्परेचर माइनस ट्वेल्व से लेके कहां तक करने के लिए?
जीरो तक।
जीरो तक। वेरी गुड साहिल। तो इसके लिए फॉर्मूला यूज करोगे M C delta T, M C delta T. मैं स्पेसिफिक हीट ऑफ आइस देना भूल गया हूं। स्पेसिफिक हीट ऑफ आइस हमें गिवन है भैया क्वेश्चन में, दैट इज 2100, ये देना भूल गया था मैं, तो ये यूज कर लेना। फिर एक बार आइस जीरो डिग्री सेल्सियस पे पहुंच गई तो फिर वो मेल्ट करेगी, फिर कौन सा फॉर्मूला यूज करेंगे?
M L ice.
Very good, M L ice, very good. उसके बाद फिर आइस का टेम्परेचर मतलब वाटर में कन्वर्ट हो गई है, वाटर का टेम्परेचर जीरो से हंड्रेड तक जाएगा, जीरो से हंड्रेड तक जाएगा, तो फिर से मैं फॉर्मूला यूज करूंगा M C W delta T. एक बार वाटर का टेम्परेचर हंड्रेड पे पहुंच गया तो फिर मेरे को स्टीम बनानी है, तो फिर से फेज चेंज होगा और फिर से फेज चेंज के लिए M L V.
M L
तो अगर Question ने आपसे टोटल हीट पूछा है तो बस आप क्या करोगे, इन सारी हीट्स को ऐड करोगे।
M L steam.
बस ये क्वेश्चन था, लेंथी क्वेश्चन है, अपने आप सॉल्व करते रहना, कैलकुलेशन छोड़ देता हूं मैं। अब यहां तक चेक कर लो, यहां तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए।
Done sir.
मैं नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पे बढ़ रहा हूं।
Yes sir.
चलो डन डन, बढ़िया।
डन।
नेक्स्ट कॉन्सेप्ट यार हम डिस्कस करेंगे अब एक्सपेंशन का, कि यार हमें पता है कि हमारे जो भी ऑब्जेक्ट्स होते हैं, मतलब उसके अंदर अगर मैं मॉलिक्यूलर फोर्स के डिस्कस करूं तो मॉलिक्यूलर फोर्स एक स्प्रिंग फोर्स की तरह है।
अभी ये सारी की सारी स्प्रिंग अपनी नेचुरल लेंथ पे होगी, तो इस नेचुरल पोजीशन को हम डिक्लेयर कर लेते हैं are not. तो मैं कह रहा हूं कि एट इक्विलिब्रियम या रूम टेम्परेचर की बात करो, एट इक्विलिब्रियम क्या होगा, हमारा ये, ये पोजीशन, ये डिस्टेंस होगा वो are not होगा। लेकिन अगर मैं टेम्परेचर इंक्रीज कराता हूं तो फिर भैया क्या होगा, टेम्परेचर इंक्रीज कराऊंगा तो मॉलिक्यूलर मूवमेंट इंक्रीज कर जाएगा, तो मेरी स्प्रिंग क्या कर जाएगी, ये मेरी स्प्रिंग स्ट्रेच कर जाएगी। अगर स्प्रिंग स्ट्रेच कर रही है तो डिस्टेंस पे क्या फर्क पड़ेगा?
सर इंक्रीज हो जाएगा।
वेरी गुड, डिस्टेंस इंक्रीज हो जाएगा। तो मेरे को बताओ डिस्टेंस सिर्फ एक स्प्रिंग का इंक्रीज होगा या सारी स्प्रिंग का इंक्रीज होगा?
सभी का होगा।
वेरी गुड, सभी का होगा।
सर सभी का।
तो आपको इससे एक इंपॉर्टेंट टर्म याद रखना है, याद रखना, अगर आपने ये इंपॉर्टेंट टर्म याद नहीं रखा क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो पाएगा। इंपॉर्टेंट टर्म क्या याद रखना है, अगर मैं टेम्परेचर इंक्रीज करा रहा हूं, distance between each molecule will increase, distance between each molecule या each atom will increase. Similarly अगर मैं टेम्परेचर डिक्रीज करा रहा हूं तो हमारे स्प्रिंग कंप्रेस कर जाएगी, तो डिस्टेंस हर एक मॉलिक्यूल के बीच में क्या कर जाएगा, डिक्रीज कर जाएगा।
डिक्रीज।
ये इंपॉर्टेंट लाइन है, इसको भैया ध्यान देना। तो इसी के बेसिस पे अब हम पढ़ना चाह रहे हैं अपना next topic, that is thermal expansion. Next topic क्या है भैया हमारा, Thermal expansion. कि अगर मैं किसी भी चीज को हीट करूंगा, मतलब हीट सप्लाई करूंगा या हीट एक्सट्रैक्ट करूंगा, तो उसका साइज चेंज हो जाएगा। तो हमारा जो साइज है, जो एक्सपेंशन है या कंप्रेशन है, वो तीन टाइप के होंगे। कौन से तीन टाइप के होंगे? सबसे पहले तो एक होगा लीनियर एक्सपेंशन। लीनियर एक्सपेंशन मतलब इसमें सिर्फ लेंथ चेंज होगी। और लीनियर एक्सपेंशन हम कौन से ऑब्जेक्ट्स के लिए अप्लाई करेंगे? वन डी ऑब्जेक्ट्स के लिए। वन डी ऑब्जेक्ट्स का मतलब जैसे वायर, रॉड, इन सब चीजों के लिए। तो जैसे ये मैंने एक रॉड ली है या एक वायर ली है, इसकी लेंथ एल है, मैं कह रहा हूं टेम्परेचर इंक्रीज कराऊंगा तो भैया इसकी लेंथ क्या कर जाएगी, इसकी लेंथ इंक्रीज कर जाएगी, और फाइनल लेंथ को हम क्या अज्यूम कर लेंगे, एल डैश। क्या लीनियर एक्सपेंशन क्लियर है?
Yes sir.
Done. अभी न्यूमेरिकल पार्ट इसका करा दूंगा, पहले बस कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट देख लो। उसके बाद दूसरा होता है हमारे पास एरियल एक्सपेंशन या सुपरफिशियल एक्सपेंशन। इसमें क्या चीज इंक्रीज करेगी?
एरिया।
एरिया। तो इसके अंदर हम लेंगे two D objects. Two D objects मतलब क्या क्या आएगा इसमें? डिस्क, शीट, ये सब चीजें। तो जैसे मैंने एक शीट ली, भैया इस शीट को अगर मैं हीट करूंगा तो इसकी लेंथ भी इंक्रीज करेगी और साथ ही साथ इसकी ब्रेथ भी इंक्रीज करेगी। तो इस केस में पूरा ओवरऑल एरिया क्या करेगा, पूरा ओवरऑल एरिया इंक्रीज करेगा। इनिशियल एरिया ए है तो फाइनल एरिया में लिख दूंगा ए डैश।
लास्ट वॉल्यूमेट्रिक एक्सपेंशन, इसमें हम कौन से ऑब्जेक्ट्स की बात करेंगे?
Three D.
Very good, इसमें अंदर हम थ्री डी ऑब्जेक्ट्स की बात करेंगे, मतलब पूरा वॉल्यूम इंक्रीज कराना है। तो हमारे पास जनरली सबसे ज्यादा केस कौन सा आएगा? सबसे ज्यादा केस हमारे पास स्फेयर, सिलेंडर, क्यूब, इन सब का आता है। तो ये मैंने अगर एक स्फेयर लिया, इसका वॉल्यूम वी है, हीट अगर मैं दे रहा हूं तो इसका वॉल्यूम भैया इंक्रीज कर जाएगा वी डैश। इसको नोट डाउन मत करना, बस पहले चेक कर लो यहां तक चीजें क्लियर है या नहीं। नोट डाउन आपको बस ये वाली स्टेटमेंट करनी है।
Done sir.
डन। तो मैं पहले इसी पे क्वेश्चन दे रहा हूं, जो जो क्वेश्चन कॉन्सेप्चुअल है, मतलब कुछ न्यूमेरिकल तो है ही नहीं, पहले वो क्वेश्चन ट्राई कर लो।
Sir.
क्वेश्चन कह रहा है कि ये एक रिंग है और ये जो रिंग के बीच में एक गैप है, इस गैप की वैल्यू मैंने कितनी दी है? डी। इस रिंग का एक रेडियस है, इस रिंग का रेडियस कितना दिया हमने? इस रिंग का रेडियस लिया हमने आर। क्वेश्चन बोल रहा है कि हमने इस रिंग का टेम्परेचर इंक्रीज कराया, तो ऑप्शन बताना है कि क्या कौन सी चीज इंक्रीज करेगी। R will increase, D will remain same. Second option, R will remain same whereas D will increase. Third option कि भैया दोनों ही इंक्रीज करेगी, और फोर्थ ऑप्शन कि भैया दोनों ही सेम रहेंगे। चलो जिस जिसका जो जो आंसर आए चैट बॉक्स में लिख के भेजते रहो। फिर next question, hmm hmm done done. Ruchi, Kritika, Suhani, Disha, इन सबके आंसर आए हैं भाई, बाकी लोग भी आंसर देते जाओ।
चलो डिस्कस कर लेते हैं। फ़र्स्ट वाले का, ठीक है अनीश, दिवेश, गुड। तो भाई वेरी गुड, मतलब आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। कॉन्सेप्ट क्या है कि यार मैंने बोला टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे तो हर एक मॉलिक्यूल के बीच का डिस्टेंस इंक्रीज होगा। तो अगर मैं यहाँ पे एक मॉलिक्यूल कंसीडर कर रहा हूँ इस पॉइंट ए पे और इस पॉइंट बी पे, तो इन दोनों के बीच का डिस्टेंस भी इंक्रीज करेगा। तो भैया हमें एक चीज क्लियर हो गई, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस इंक्रीज करेगा, मतलब डी तो इंक्रीज करेगा ही करेगा। तो डी इंक्रीज करेगा तो ये गलत, ये गलत। फिर भैया अगर हर एक मॉलिक्यूल के बीच का डिस्टेंस इंक्रीज कर रहा है तो डेफिनेटली रेडियस भी क्या करेगा, रेडियस भी इंक्रीज करेगा।
Increase.
तो करेक्ट ऑप्शन सबने बिल्कुल सही दिया, करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी। वेरी गुड भैया, ऑप्शन सी। इसी के बेसिस पे नेक्स्ट क्वेश्चन कि भैया मैंने ली है कॉन्सेंट्रिक डिस्क, कॉन्सेंट्रिक डिस्क ली है, इसमें inner radius R one, outer radius R two, temperature increase कराया तो आपको बताना है किस किस की वैल्यू इंक्रीज करेगी, आर वन की, are to की और R one minus R two की। इन तीनों में से किस किस की वैल्यू इंक्रीज करेगी, ऑप्शन मैंने दे दिए हैं, चेक कर लो भाई। सुहानी वेरी गुड। चलो तो मेरे को कोई मेहनत नहीं करनी पड़ी, आप सबको बहुत अच्छे समझ में आ गया है। टेम्परेचर इंक्रीज करा रहे हैं तो हर एक डिस्टेंस इंक्रीज करेगा, हर एक डिस्टेंस इंक्रीज करेगा। तो करेक्ट ऑप्शन लोगों ने बिल्कुल सही भेजा भैया, इस केस में भी करेक्ट ऑप्शन क्या है, ऑप्शन सी ही है। वेरी गुड भैया, यहाँ तक चेक कर लो, डन डन डन, आगे बढ़े।
Yes sir.
चलो बढ़िया, तो आ जाओ अब एक एक करके डिस्कस करना है एक्सपेंशन। तो सबसे पहला लीनियर एक्सपेंशन, लीनियर एक्सपेंशन, अब एक एक करके इनको डिस्कस करते हैं। भाई मैंने कहा ये हमारी रॉड है, थिन रॉड। थिन रॉड का मतलब इसकी मैं थिकनेस अज्यूम नहीं करूँगा, सिर्फ और सिर्फ क्या अज्यूम करूँगा, सिर्फ लेंथ अज्यूम करूँगा। थिन रॉड का मतलब है नो थिकनेस, ओनली लेंथ। भैया हमने इसका टेम्परेचर इंक्रीज कराया, इसका टेम्परेचर इंक्रीज कराया तो हमें पता है कि लेंथ इंक्रीज कर जाएगी थोड़ी सी, ये एक्सपेंड कर जाएगा। फाइनल लेंथ, फाइनल लेंथ हम ले रहे हैं एल डैश। तो भाई हमारा कॉन्सेप्ट क्या कह रहा है कि change in length, change in length का मतलब डेल्टा एल, मतलब एल डैश माइनस एल, ये किस किस फैक्टर पर डिपेंड करेगा। तो सबसे पहली चीज भैया ये टेम्परेचर डिफरेंस पर डिपेंड करेगा। आप जितना ज्यादा टेम्परेचर इंक्रीज कराओगे उतना ज्यादा मॉलिक्यूलर मूवमेंट इंक्रीज करेगा, डिस्टेंस इंक्रीज करेगा और उतनी ज्यादा लेंथ हो जाएगी। तो change in length is directly proportional to change in temperature. दूसरा पॉइंट कि delta L is directly proportional to original length. आप मेरे को बता सकते हो ओरिजिनल लेंथ पे कैसे डिपेंड करेगा ये?
क्योंकि भैया जितनी ज़्यादा लेंथ होगी मतलब उतने ज़्यादा मॉलिक्यूल्स होंगे। जितने ज़्यादा मॉलिक्यूल्स होंगे मतलब उतने ज़्यादा मॉलिक्यूल्स एक्सपैंड होके उतना ज़्यादा डिस्टेंस बनाएँगे। क्या आपको ये सेकंड पॉइंट भी क्लियर हो गया?
Yes.
Yes sir.
Yes sir.
दोनों पॉइंट्स को क्लब कर दो। तो delta L is directly proportional to L delta T. Proportionality sign है, रिमूव करना है, क्या लगाएँगे? कांस्टेंट। आ गया हमारे पास final relation, delta L is equals to alpha L delta T. तो भैया हमारे पास फाइनल आंसर आएगा, final length L dash is equals to L into one plus A delta T, जहाँ पे ए क्या है, इसको हम अल्फा लिखते हैं बेसिकली। ए है coefficient of thermal conductivity, sorry coefficient of linear expansion. हर एक ऑब्जेक्ट का ये कोफिशिएंट अलग अलग होगा क्योंकि नेचर ऑफ मटेरियल पे डिपेंड करेगा। भैया किसी में मॉलिक्यूलर डेंसिटी कम होती है, जैसे कॉपर में मॉलिक्यूलर डेंसिटी ज्यादा, एल्यूमिनियम में कॉपर डेंसिटी कम, तो कौन कितना एक्सपेंड करेगा वो उसके मटेरियल पे भी डिपेंड करेगा। तो ये जो हमारा कोफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपेंशन है ये उसके मटेरियल पे भी डिपेंड करेगा ही करेगा। आपको मेनली ये दोनों फॉर्मूले याद रखने हैं जब भी लीनियर एक्सपेंशन का क्वेश्चन आएगा।
Done, sir.
Done है। सेम चीज अब मैं डायरेक्टली फॉर्मूला लिख रहा हूँ सुपरफिशियल एक्सपेंशन का और वॉल्यूमेट्रिक एक्सपेंशन का। अब उसमें हम ये डिराइव नहीं करेंगे, मैं डायरेक्टली फॉर्मूला लिख रहा हूँ। भाई सेकंड केस था हमारा एरियल एक्सपेंशन, तो एरियल एक्सपेंशन के केस में मैं लिखूँगा final area is equals to initial area into one plus, ये कोफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपेंशन है तो यहाँ पे आ जाएगा बीटा, जहाँ पे बीटा क्या हो जाएगा, coefficient of areal expansion. Similarly third वाला, थर्ड वाला लिखेंगे final volume is equals to initial volume into one plus gamma delta T, जहाँ पे भैया हमारे पास गामा क्या हो जाएगा,
Coefficient of
coefficient of volumetric expansion. बिल्कुल सही, यहाँ तक कंप्लीट कर लो, एक दो क्वेश्चन करते हैं इंपॉर्टेंट वाले और फिर खत्म करते हैं।
Done, sir.
Done, चलो तो आओ क्वेश्चन लो। ये आपके एनसीईआरटी बुक का ही क्वेश्चन है। भैया क्वेश्चन क्या कह रहा है कि हमारे पास एक आयरन रिंग है, हमारे पास एक आयरन रिंग है और हमें आयरन रिंग का डायमीटर गिवन है, डायमीटर डी वन ले लो, इसकी वैल्यू हमें गिवन है 5.231, ये इसका डायमीटर है। इस आयरन रिंग को मैं एक बुलक कार्ट के व्हील पे चढ़ाना चाहता हूं।
भाई I repeat, मैं क्या कर रहा हूँ, इस आयरन रिंग को एक व्हील के ऊपर फिक्स करना चाहता हूँ। हमें इस व्हील का डायमीटर गिवन है, व्हील का डायमीटर कितना गिवन है, 5.243। तो हमें पता है कि अगर मैं इस रिंग को व्हील के ऊपर फिक्स करना चाहता हूँ तो भैया दोनों को डायमीटर क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। लेकिन हमारे रिंग का डायमीटर क्या है, अगर आप देखो हमारी रिंग का डायमीटर छोटा है, तो हमें क्या कराना पड़ेगा, हमें इसका टेम्परेचर इंक्रीज कराना पड़ेगा। क्या ये बात समझ रहे हो आप?
Yes sir.
तो क्वेश्चन यही पूछ रहा है, what should be the change in temperature for the iron ring, कि मैं आयरन रिंग का टेम्परेचर कितना इंक्रीज कराऊं जिससे कि ये बुलक कार्ट के व्हील पे फिक्स हो जाए। बस यही क्वेश्चन है। क्वेश्चन में हमें अल्फा की वैल्यू गिवन है, भैया देख लो अल्फा की वैल्यू कितनी गिवन है, अल्फा इज इक्वल्स टू, भैया हमें वैल्यू गिवन है 1.2 into ten to the power minus five kelvin inverse. चलो ट्राई टू सॉल्व now, check कर लो सबको क्वेश्चन समझ में आया या क्वेश्चन भी समझ में नहीं आया। नहीं सही नहीं आ रहा साहिल। एक चीज देना भूल गया, ये इनिशियली टेम्परेचर है 27 डिग्री सेल्सियस। ये इनिशियली जो आयरन रिंग है इसका जो ये डायमीटर है ये 27 डिग्री सेल्सियस है। आपको बताना है कितना टेम्परेचर इंक्रीज कराना है। भाई बिल्कुल ठीक है, क्या नाम है आपका, ऑनर मीडिया पैड टी थ्री, क्षितिज सही है, वेरी गुड। तो यार क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल था, मेरे को इनिशियल लेंथ गिवन है, इनिशियल लेंथ कितनी है 5.231, मेरे को फाइनल लेंथ कितनी बनानी है 5.243। तो यार इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दो तो आपको किसकी वैल्यू मिल जाएगी, डेल्टा एल की। और डेल्टा एल का फॉर्मूला हमने अभी अभी लिखा, क्या होता है डेल्टा एल का formula, A L delta T. तो ए, ए की वैल्यू गिवन है 1.2 point two into ten to the power minus five into क्या कहते हैं ए की वैल्यू, ए हो गया डेल्टा एल, एल की वैल्यू हमें गिवन है दैट इज 5.231 into delta T मेरे को कैलकुलेट करना है, और ये हो जाएगा हमारे पास डेल्टा एल। डेल्टा एल की वैल्यू इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करके कितनी आ रही है, भाई ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन और टू, यही आ रही है?
Yes sir.
Done. तो इससे फाइंड कर लो। तो यार इससे आप कैलकुलेट करोगे, सबसे पहले डेल्टा टी की वैल्यू निकाल लो, और हमें डेल्टा टी ही पूछा था क्वेश्चन ने। आप सब लोग फाइनल टेम्परेचर बता रहे हो, मेरे को सिर्फ डेल्टा टी की वैल्यू चाहिए थी, तो डेल्टा टी की वैल्यू कैलकुलेट करके चेक करो, 191 डिग्री सेल्सियस आ रही चाहिए, अप्रोक्सीमेट 191 डिग्री सेल्सियस। सब लोग इसको कंप्लीट करो प्लीज।
Done sir.
Done भैया, सब लोगों का हो चुका है ये कैलकुलेशन पार्ट आप पे छोड़ रहा हूँ, मैंने आंसर लिख दिया है। टेम्परेचर डिफरेंस कितना आएगा इसको सॉल्व करने पे, 191 डिग्री सेल्सियस। तो ये डेल्टा टी की वैल्यू चाहिए थी। हाँ, अगर क्वेश्चन फाइनल टेम्परेचर पूछता फिर आप 27 डिग्री सेल्सियस प्लस 191 कर देते, फिर जो भी आंसर आता। तो काफी लोग डायरेक्टली मेरे को यही वाला आंसर सेंड कर रहे हैं, that is 218 degree Celsius. चलो आगे बढ़ रहा हूं। अब ये वाला क्वेश्चन आज सॉल्व नहीं कर रहे हैं, बस आप कॉन्सेप्ट समझ लो। क्या आपको याद है कि पेंडुलम, पेंडुलम के टाइम पीरियड का फॉर्मूला क्या होता है?
Sir two pi under root L by G.
भैया वेरी गुड, ये बहुत जगह यूज होता है ये वाला फॉर्मूला, खासकर एसएचएम ऑसिलेशंस में यूज होता है, तो आपको ये फॉर्मूला पता होना चाहिए, two pi root L by G. अब देखो इस पे क्वेश्चन क्या आता है, जनरली क्वेश्चन आता है कि सपोज हमारे पास एक, अ, पेंडुलम क्लॉक है। इस क्वेश्चन को नेक्स्ट क्लास में ही डिस्कस करेंगे, बस आप कॉन्सेप्ट समझ लो कि हमारे पास सपोज एक पेंडुलम क्लॉक है जिसके अंदर हम सपोज एक आयरन यूज कर रहे हैं, आयरन बॉब। तो आयरन बॉब यूज कर रहे हैं तो ये करेक्ट टाइम शो कर रही है। अभी कुछ भी टेम्परेचर ले लो कि सपोज ये करेक्ट टाइम शो कर रही है 20 डिग्री सेल्सियस पे, तो यार 20 डिग्री सेल्सियस पे ये करेक्ट टाइम शो कर रही है, मतलब कि इसकी 20 डिग्री सेल्सियस पे कुछ ना कुछ लेंथ होगी और उस लेंथ के हिसाब से टाइम पीरियड आएगा। अगर ये करेक्ट टाइम शो कर रही है तो मेरे को बताओ टाइम पीरियड कितना होता है एक क्लॉक का, पेंडुलम क्लॉक का टाइम पीरियड कितना होता है? नहीं पता भैया, याद रखना 2 सेकेंड्स होता है time period of a clock, 2 seconds. चलो इसको छोड़ दो फिलहाल, नहीं याद कोई बात नहीं। क्वेश्चन कहेगा कि भैया हमने इसका टेम्परेचर इंक्रीज कर दिया, मैंने इसका टेम्परेचर इंक्रीज कर दिया 20 डिग्री सेल्सियस से लेके 40 डिग्री सेल्सियस तक, तो आप सिर्फ मेरे को इतना बताओ कि टाइम, टाइम पीरियड पे, टाइम पे क्या फर्क पड़ेगा, इतना बता दो बस फिलहाल के लिए।
इंक्रीज हो जाएगा।
भाई वेरी गुड हमें पता है कि अगर लेंथ इंक्रीज मतलब टेम्परेचर इंक्रीज कर रहे हैं तो उसकी वजह से लेंथ पे क्या फ़र्क पड़ेगा? भैया लेंथ ऑफ़ द पेंडुलम हमारी इंक्रीज कर जाएगी।
Increase.
और अगर लेंथ ऑफ़ पेंडुलम इंक्रीज कर रही है तो भैया हमारा टाइम पीरियड क्या कर जाएगा? टाइम पीरियड इंक्रीज कर जाएगा। टाइम पीरियड इंक्रीज करने का मतलब क्या है? कि हमारे पास टाइम एक्स्ट्रा आ रहा है या टाइम लेट चल रहा है? मतलब लूज हो रहा है या गेन हो रहा है? ये चीज़ सोच के बता दो। तो एक चीज़ बताओ, मैंने अभी तुम्हें बताया कि हमारा जो पेंडुलम का ऑसिलेशन होना चाहिए करेक्ट टाइम के लिए, वो टू सेकेंड्स होना चाहिए। लेकिन अब ये टू सेकेंड्स नहीं ले रही, ये एक ऑसिलेशन में ज़्यादा टाइम लेगी। तो अगर ये ज़्यादा टाइम लेगी तो मतलब आपकी वॉच स्लो चल रही है या फास्ट चल रही है?
Slow.
Slow.
वेरी गुड आपकी वॉच स्लो चल रही है। भाई ये चीज़ याद रखना, आपकी वॉच स्लो चल रही है। तो आपकी वॉच अगर स्लो चल रही है तो याद रखो मतलब टाइम आपने लूज किया है, गेन नहीं किया। सिमिलरली अगर मैं कहता टेम्परेचर डिक्रीज किया है मैंने, टेम्परेचर डिक्रीज किया है मैंने, तो उस केस में लेंथ क्या हो जाएगी?
Sir decrease.
डिक्रीज। उस केस में टाइम पीरियड क्या कर जाएगा? डिक्रीज।
Decrease.
मतलब आपकी वॉच उस केस में क्या चलेगी?
Fast.
फास्ट चलेगी। अगर आपकी वॉच फास्ट चल रही है तो उस केस में टाइम के साथ क्या हुआ है?
Gain.
टाइम हमारे गेन हुआ है। तो अब इसी पे एक क्वेश्चन आएगा कि हमें ये कैलकुलेट करना है कि टाइम कितना लूज हुआ एक पूरे दिन में और टाइम कितना गेन हुआ एक पूरे दिन में जब हम एक पेंडुलम का टेम्परेचर इंक्रीज या डिक्रीज करा रहे हैं। चेक कर लो, आपको ये कॉन्सेप्ट यहाँ तक क्लियर है?
Yes sir.
डन। तो यहीं तक लिख के छोड़ दो, आज यहीं तक करेंगे क्योंकि इसका क्वेश्चन थोड़ा सा टाइम टेकिंग प्रोसेस है। उसका बाद एक शॉर्टकट बताऊँगा, फिर डायरेक्टली शॉर्टकट से करेंगे।
Done sir.
डन। तो चलो भैया आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। Tata, bye bye, take care और एंजॉय।